हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है मेरा जैव विविधता का सेकंड पार्ट हम पढ़ेंगे, जिसमें हम विटेकर के जो प्लांटी जो जगत है उसके बारे में देखेंगे। इसमें हम देखेंगे ये कोशिकीय भित्तियुक्त बहुकोशीय यूकैरियोटिक जीव होते हैं। इसमें पादप शरीर को उनके पदार्थों के संवहन के आधार पर ऊतक और बीज धारण की क्षमता के आधार पर बांटा गया है। इसमें थैलोफाइटा, Bryophyta, pteridophyta, gymnosperm और angiosperm होते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर थैलोफाइटा। इसका जो पादप शरीर है वो थैलस लाइक होता है, यानी ये जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं होता। इसका जो कायिक जनन है वो विखंडन के द्वारा होता है, यानी इसका एक भाग एक नया पादप बना लेता है। अलैंगिक जनन बीजाणुओं के द्वारा और लैंगिक जनन दो युग्मकों के संलयन के द्वारा होता है। यहाँ दो युग्मक संलयन होकर एक क्या नया पादप बना लेते हैं। यहाँ क्लेमाइडोमोनास, वॉल्वॉक्स और कारा इसके एग्जाम्पल हैं। सेकंड हम देखेंगे Bryophyta. ये पौधे उभयचर कहलाते हैं। उभयचर यानी पानी में और बाहर दोनों जगह पाए जाते हैं। वार्षिक मूल तना पत्तियाँ नहीं होती हैं। लैंगिक जनन के लिए जल पर निर्भर करते हैं। इनका लैंगिक जनन युग्मोद्भिद के पुधानी व स्त्रीधानी यानी मेल और फीमेल के जो मेल के पुमुंग व जो फीमेल है उसके अंड के संयोजन से होता है। इसके जो मेल होता है यानी पुमुंग होता है उनको पानी में वो पानी में छोड़ दिए जाते हैं और वो अंड के साथ जाकर संयोजन कर लेते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है वो लीवरवर्ट और मोस है। फिर है pteridophyta. पादपों का शरीर इनका जड़ तना पत्ती में विभाजित होता है। इनमें संवहन ऊतक उपस्थित होते हैं यानी जाइलम और फ्लोएम होते हैं। ये नम स्थानों पर पाए जाते हैं। इसमें भी पादपों में पुधानी व स्त्रीधानी से उत्पन्न यानी पुधानी से यानी मेल पार्ट से पुमुंग व जो फीमेल पार्ट है उसे अंड के संयोजन द्वारा जनन होता है यानी लैंगिक जनन होता है। अब है क्रिप्टोगेम्स किसे कहते हैं, यानी थैलोफाइटा, Bryophyta और pteridophyta में फल व बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है, इसलिए इनसे क्या कहते हैं क्रिप्टोगेम्स। थैलोफाइटा, Bryophyta और pteridophyta इसमें फल व बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है। अब हम देखेंगे gymnosperm. Gymnosperm यानी जिम्नो यानी अनावृत, स्पर्म यानी बीज, यानी अनावृत बीज यानी बीजांड अंडाशय से ढके हुए नहीं होते हैं, इसी इसे क्या कहते हैं gymnosperm, अनावृत बीज। यह निषेचन से पूर्व तथा बाद में भी अनावृत ही रहते हैं। इसमें मुसला मूल पाई जाती है और जो पाइनस होता है उसकी जो जड़ें होती हैं वो कवक के साथ संयोग कर लेती है, इसलिए इसमें कवक मूल भी पाई जाती है। कवक मूल किसमें पाई जाती है? पाइनस में। और इसके जो साइनस होता है उसमें प्रवाल मूल पाई जाती है, यानी जो साइनस वो साइनोबैक्टीरिया की इसकी जो जड़ें होती हैं वो साइनोबैक्टीरिया के साथ संयोग कर लेती हैं, क्योंकि ये नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती है, इसलिए इसमें क्या पाई जाती है? प्रवाल मूल किसमें पाई जाती है? साइनस में। और कवक मूल जो वो पाई जाती है। इन पादपों में जनन बीजाणु तथा शुक्राणु के अंड संयोजन से होता है। जनन किससे होता है? शुक्राणु बीजाणु द्वारा तथा शुक्राणु व अंड के संयोजन से होता है। फिर है angiosperm. एंजियो यानी ढका हुआ, स्पर्म यानी बीज, यानी बीज जो होता है वो कवर्ड होता है, आवृत होता है। ऐसे पादपों में जिनमें बीज फलों के अंदर ढके हुए रहते हैं। इन पादपों के बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है, जो बाद में क्या बनाता है, फल बनाता है। ये पुष्पी पादप हैं। भोजन संचय या तो बीज पत्रों में होता है या फिर भ्रूणपोष में होता है। इनमें नर युग्मक व मादा युग्मक संयोजन से क्या होता है, लैंगिक जनन होता है। इसमें सरसों, आम और बरगद इसके क्या हैं, एग्जाम्पल हैं। तो ये था मेरा आज का टॉपिक जिनमें हमने प्लांटी के बारे में पढ़ा था। फिर आगे के हम जो वीडियो होगा उसमें हम एन एनिमेलिया जो इसका जगत है उसके बारे में पढ़ेंगे। आप अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.